Hello guys, welcome back. I am Pushpendra Dhakad and welcome to Fly Academy. Profit and loss का हमने पहले एक वीडियो मैंने बनाया था जिसमें शॉर्ट ट्रिक मैंने आपको बताई थी, लेकिन बेसिक्स नहीं बताए थे कोई खास। तो इस वीडियो में आपको बेसिक्स बताने वाला हूँ profit and loss के, और बहुत सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, तो स्टे ट्यून्ड विथ मी। तो स्टार्ट करते हैं हम। तो देखिएगा profit and loss, profit क्या होता है? एक लाभ होता है हमें। हम अगर हम इस सिंपल भाषा में सब लोग जानते हैं, अगर हमने कोई चीज़ दस रुपए की खरीदी और अगर उसमें हम बारह की बेच देंगे तो अब इस बात हमें लाभ होगा, हमें प्रॉफिट होगा। और उसी जगह हमने कोई चीज़ दस रुपए की खरीदी और कुछ उससे कम में बेच दी, जितने की खरीदी उससे कम में बेच दी, आठ में बेच दी, पाँच में बेच दी, तो हमें नुकसान हो गया, हानि हो गई, हमें लॉस हो गया। तो आप क्वेश्चन पेपर में क्या आते हैं कि भैया आपको परसेंट लॉस परसेंट निकालना होता है, आपको प्रॉफिट परसेंट निकालना होता है, आपको लॉस निकालना होता है, आपको प्रॉफिट निकालना होता है, कभी आपको सीपी निकालना होता है, कॉस्ट प्राइस निकालनी होती है, कभी आपको एसपी निकालना पड़ता है, सेलिंग प्राइस निकालनी पड़ती है। तो आइए हम ये सब चीज़ें समझते हैं ज़रा। देखिएगा कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस जो आपकी होती है इसको सीपी शॉर्ट फॉर्म में हम बोलते हैं। कॉस्ट प्राइस मतलब जो करे जिसमें हमने खरीदी कोई चीज़, सेलिंग प्राइस मतलब एसपी जिसमें हम सेलिंग प्राइस जिसमें हमने किसी चीज़ को बेचा है। तो आप जरा ध्यान से देखिएगा, प्रॉफिट प्रॉफिट आपको कब होगा? प्रॉफिट आपको तभी होगा जब आपकी सेलिंग प्राइस ज़्यादा होगी और आपकी कॉस्ट प्राइस कम होगी। सपोज करिएगा आपने सौ रुपये की कोई चीज़ खरीदी और एक सौ बीस की बेच दी, तो आपने सेलिंग जो आपकी कॉस्ट प्राइस थी वो सौ रुपये और सेलिंग प्राइस एक सौ बीस, तो ज़्यादा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो प्रॉफिट हुआ है आपको। अगर आपको लॉस होगा तो लॉस कब होगा? जब आपका कॉस्ट प्राइस ज़्यादा होगा और सेलिंग प्राइस क्या होगा आपका कम होगा। तो इस तरीके से आप प्रॉफिट और लॉस का ये फॉर्मूला हो गया। अब हमें निकालना है प्रॉफिट परसेंट। तो प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला होता है कि जितना हमें प्रॉफिट हुआ है अपॉन में सीपी इंटू हंड्रेड। ठीक है, क्या होगा प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला? जितना हमें प्रॉफिट हुआ है अपॉन में कॉस्ट प्राइस इंटू में हंड्रेड। अगर हमें लॉस हुआ है तो लॉस परसेंट कैसे निकालेंगे? लॉस कितना हुआ है अपॉन में सीपी इंटू में हंड्रेड। तो ये हमारा लॉस परसेंट हो गया और ये हमारा प्रॉफिट परसेंट हो गया। अगर हमें लॉस परसेंट लॉस ने परसेंट निकालना है तो पहले आप लॉस निकाल लो, अपॉन में सीपी इंटू में हंड्रेड कर दो। अगर हमें प्रॉफिट निकालना है तो प्रॉफिट निकाल लो, अपॉन में सीपी कर दो, इंटू हंड्रेड कर दो। तो ये PROFIT LOSS के फॉर्मूले हो गए, उनके परसेंट के फॉर्मूले हो गए। तो अभी हम इतना ही बेसिक्स ये चीज़ें हैं, हम आगे भी और भी बड़े बड़े क्वेश्चन आएंगे जैसे मार्केट प्राइस, डिस्काउंट, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। अभी हम इस पे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। जैसे आपको क्वेश्चन दिया है कि सेलिंग प्राइस किसी की है हंड्रेड रुपीज़ है और कॉस्ट प्राइस जो किसी की एट्टी है, तो आप प्रॉफिट या लॉस जो भी हुआ है वो फाइंड करें, साथ में प्रॉफिट या लॉस परसेंट भी आप फाइंड करें। आपसे कहा है कि एसपी सेलिंग प्राइस सौ रुपये है, कॉस्ट प्राइस आपको एट्टी रुपीज़ दी है और आपको आपको प्रॉफिट या लॉस और प्रॉफिट एंड लॉस परसेंट दोनों ही आपको निकालना है। तो सिंपल है, सबसे पहले आपको दिख ही रहा है कि selling price is greater than, selling price बड़ा है सीपी से, मतलब एसपी बड़ा है सीपी से, कॉस्ट प्राइस से बड़ा है, तो आपको अब ऐसी बात है क्या हुआ है, प्रॉफिट हुआ है। क्या हुआ है, प्रॉफिट। तो प्रॉफिट हुआ है तो क्या करेंगे आप, प्रॉफिट इक्वल्स टू क्या होता है, selling price minus cost price. सीधी सी बात यह कि बड़े में से छोटे को घटाना है। अब जो बड़ा है उसको छोटे में से माइनस कर दीजिए, सो आपको हो जाएगा हंड्रेड माइनस एट्टी, तो आपको बीस रुपये का फायदा हुआ है। कितने रुपए का फायदा हुआ आपको? बीस रुपये का फायदा हुआ है। अब आपको परसेंट निकालेंगे तो मैंने आपको बताया था प्रॉफिट अपॉन में सीपी इंटू में हंड्रेड, तो प्रॉफिट कितना हुआ आपको बीस रुपये हुआ है, सीपी कितना आपका एट्टी है इंटू में हंड्रेड, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा तो फोर ट्वेंटी फाइव। तो इसका मतलब ये है कि आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट हुआ है। आपको कितना परसेंट का प्रॉफिट हुआ है? ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट हुआ है। अगर सपोज करिएगा यही क्वेश्चन में अगर क्या हो जाता, ये हम इंटरचेंज कर देते हैं। अगर आपसे सेलिंग, आपको कॉस्ट प्राइस हंड्रेड रुपी होती और सेलिंग प्राइस एट्टी रुपीज़ होती, अगर कॉस्ट प्राइस आपकी हंड्रेड है और सेलिंग प्राइस आपकी एट्टी है तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे कॉस्ट प्राइस बड़ा है और सेलिंग प्राइस क्या है, छोटा है, तो आपको लॉस हुआ है। तो लॉस का क्या फॉर्मूला होता है, cost price minus selling price, तो कितना हो जाएगा हंड्रेड माइनस एट्टी, तो कितना हुआ आपको ये, यहाँ पे भी आपको कितना लॉस हो गया भैया, आपको बीस रुपए का लॉस हो गया। आपने सौ रुपए की चीज़ खरीद के आपने अस्सी रुपए में बेच दी, तो आपको लॉस परसेंट निकालना तो क्या होगा, लॉस अपॉन में सीपी इंटू में हंड्रेड, तो लॉस कितना हुआ आपको ट्वेंटी, सीपी कितना आपका यहाँ पे, सीपी आपका हंड्रेड इंटू हंड्रेड, तो हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल, तो आपको कितना परसेंट लॉस हुआ है, आपको बीस परसेंट लॉस हुआ है। कितना परसेंट लॉस हुआ है, बीस। मतलब आपने कोई चीज़ सौ रुपये की खरीद के आपने अस्सी की बेच दी है, तो यहाँ पे आपको कितना लॉस हुआ है, यहाँ पे आपको लॉस हुआ है बीस परसेंट का लॉस हुआ है। कितना लॉस हुआ है, बीस परसेंट। अब हम आगे देखते हैं, जैसे आपसे कहा जाए कि अगर आपको सेलिंग प्राइस आपको सौ रुपये दी है, कॉस्ट प्राइस आपको कहा कि फाइंड करो, और आपको जो प्रॉफिट हुआ है, प्रॉफिट जो आपको हुआ है वो आपको ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का हुआ है, और आपसे कहा जाए, आपसे यहाँ पे कहा जाए कि आपको सेलिंग कॉस्ट प्राइस फाइंड करनी और साथ में आपको प्रॉफिट परसेंट भी निकालना है, साथ में आपको क्या निकालना है, प्रॉफिट परसेंट भी निकालना है। तो देखो प्रॉफिट परसेंट निकालने के लिए मेरे को सीपी की जरूरत पड़ेगी, तो सबसे पहले सीपी निकालने, आपको पता ही प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या होता है, एसपी माइनस सीपी होता है। क्या होता है, एसपी माइनस सीपी। तो प्रॉफिट क्या है ट्वेंटी फाइव, एसपी कितना है हंड्रेड, सीपी मेरे को निकालना है, ठीक है। तो इसको इधर ले आएंगे, twenty five minus hundred equals to minus C P, ये प्लस का था इस तरफ आके माइनस का हो गया, तो हंड्रेड में बचे माइनस का सेवेंटी फाइव माइनस का सीपी, माइनस से माइनस कैंसिल, तो सीपी कितना हो गया सेवेंटी फाइव। मतलब भैया आपने जो चीज़ खरीदी थी, जो भी सामान था वो पचहत्तर रुपये का आपने खरीदा था सेवेंटी फाइव का, और जो बेचा है आपने सौ रुपये का। तो प्रॉफिट परसेंट के लिए क्या होगा आपका, प्रॉफिट कितना है ट्वेंटी फाइव, सेलिंग प्राइस के कॉस्ट प्राइस है सेवेंटी फाइव इंटू में हंड्रेड, तो ये पच्चीस से पचहत्तर, तो हंड्रेड अपॉन में थ्री, तो ये जाएगा आपका थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री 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 परसेंट, तो thirty three point three three percent आपको क्या हुआ है, प्रॉफिट हुआ है। Thirty three point three three percent आपको क्या हुआ है, प्रॉफिट हुआ है। तो देखिएगा क्वेश्चन क्या लिखा हुआ, क्वेश्चन लिखा हुआ है कि बारह रुपए के दस केले खरीद कर पंद्रह रुपए में बेच दिए, लाभ या हानि प्रतिशत बताओ। तो जरा ध्यान से देखो, तो यहाँ पे हमें इस तरह के जो थ्योरिकल क्वेश्चन आते हैं इस तरह के पेपर में आने वाले हैं। यहाँ पे आपको केले की जगह आर्टिकल लिख देंगे, पेंसिल लिख देंगे, कुछ भी लिख देंगे, क्वेश्चन ले इस तरीके का ही रहेगा। बारह के दस केले खरीद कर, मतलब आपने बारह रुपए के दस केले खरीदे, और उससे बोला कि पंद्रह में बेच दिए, पंद्रह रुपए के बेच दिए, जो दस केले आपने बारह रुपये खरीदे पंद्रह में बेच दिए, तो ऑब्वियस सी बात है आपको प्रॉफिट ही हुआ। क्या हुआ है, प्रॉफिट हुआ कि नहीं, क्योंकि आपने बारह का खरीदा पंद्रह में बेच दिया तो आपको प्रॉफिट हुआ है। तो अपन को अब निकालना चाहिए, कैसे करते हैं जरा ध्यान से सुनिएगा। जब भी इस तरह के क्वेश्चन आपको दिए रहे आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, आप सीधा क्या करें यहाँ पे आप एक की प्राइस निकाल लिएगा, एक का कॉस्ट प्राइस निकालेंगे, एक का सेलिंग प्राइस निकालेंगे, आराम से आंसर आ जाएगा। देखिएगा जैसे यहाँ पे मेरे को पता है कि दस के बारह रुपए के दस केले, तो मैं लिखूंगा एक केले का मूल्य, एक केले का सी पी कॉस्ट प्राइस हम अगर निकालें तो तो क्या होगा बताएं आप, बारह रुपए के दस के तो ट्वेल्व अपॉन में टेन होगा, होगा कि नहीं होगा, ट्वेल्व अपॉन में टेन। अब आप कहेंगे कि ए, अब आप एक केले का एस पी निकालिएगा तो कितने का बेचा उसने, टोटल पंद्रह रुपए का बेचा उसने दस केले। तो यहाँ पे आप डेसिमल चाहे तो रख लीजिए, मतलब सॉल्व कर लीजिए, डेसिमल वाला आप ऐसे भी रख सकते तो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो अब इसको सॉल्व करें तो हमें क्या चाहिए, हमें इन पे अब हम देखेंगे कि प्रॉफिट कितना, तो प्रॉफिट क्या होता है एस पी माइनस सी पी, मतलब फिफ्टीन अपॉन में टेन माइनस ट्वेल्व अपॉन में टेन, तो कितना हो जाएगा आपका पंद्रह अपॉन देखो बेसिक टेन है ही, फिफ्टीन माइनस ट्वेल्व तो कितना हो जाएगा थ्री अपॉन टेन। तो उसको जो प्रॉफिट हुआ है वो कितना हुआ है, थ्री अपॉन टेन रुपी का हुआ है। तो अब हमें निकालना है प्रॉफिट परसेंटेज, तो प्रॉफिट परसेंटेज क्या होता है, profit three upon ten upon में कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस कितना है ट्वेल्व अपॉन में टेन, और इंटू में क्या होता है हंड्रेड, तो टेन से टेन कैंसिल, तो कितना हो जाएगा थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो फोर से इसको करेंगे ट्वेंटी फाइव। तो इसका मतलब ये कि उसको कितने परसेंट का लाभ हुआ है, उसको पच्चीस प्रतिशत का लाभ हुआ है। एक बार और समझ लीजिए, बारह के दस केले खरीद कर पंद्रह में बेच दिए गए हैं, लाभ या हानि प्रतिशत बताइए। तो आपने एक केले का कॉस्ट प्राइस निकाला, एक केला कितने का खरीदा है, तो टोटल बारह रुपये दस केले खरीदे, तो बारह अपॉन में दस किया। एक केले का एस पी हमने बेचा कितने में, पंद्रह रुपये, हम टोटल कितने केले थे दस रुपये, तो पंद्रह बटे में दस कर दिया। दोनों को प्रॉफिट माइनस करेंगे, पंद्रह बटे दस माइनस बारह बटे दस कितना बचा थ्री अपॉन टेन, तो ये थ्री अपॉन टेन आपको प्रॉफिट हो गया। अब आपको परसेंट निकालना, तो परसेंट क्या होता है, प्रॉफिट अपॉन में C P into hundred. Profit कितना है थ्री अपॉन टेन और सी पी कितना है आपके पास बारह बटे दस, तो जीरो टेन से टेन कैंसिल, थ्री फोर से ट्वेल्व, फोर से करेंगे ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो इस तरीके से आपका ट्वेंटी फाइव परसेंट आपका क्या आ गया, आंसर आ गया। ट्वेंटी फाइव परसेंट आपको क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया। इस तरीके से आपके बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस के। तो गाइज ये मैं वीडियो को यहीं पे ख़त्म करूँगा। तो अगर आपको ये पसंद आया हो चैनल, आपको वीडियो तो लाइक करें, और हाँ अगर आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो सबसे पहले hit the subscribe button and press the bell icon, क्योंकि जब भी मैं जो भी वीडियो डालूँ आप उसको मिस ना करें और आप उसको ज़रूर ज़रूर देख पाएँ, आपको नॉलेज बना रहे और ऐसे ही आप इन चीज़ों को समझें। अगर आपको कोई भी डाउट्स है इस क्वेश्चन से रिलेटेड तो कमेंट करें, तो मैं उसमें आपको कमेंट में पढ़कर आपको बाकायदा पूरा पूरा उसका सॉल्यूशन दूंगा और नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। Thanks for watching.